तो पिछले क्लास में हम डिफ्रैक्शन के बारे में स्टडी कर रहे थे। क्या पढ़ रहे थे? डिफ्रैक्शन। डिफ्रैक्शन का मतलब आपको बताया था कि जब भी लाइट किसी भी ऑब्स्टेकल से टकराती है या फिर किसी स्लिट से पास होती है तो उसके किनारों से बैंड होती है, और इस बैंड होने की फिनोमेना को हम क्या बोलते हैं? Diffraction of light. जैसा आपने देखा होगा ना, रोशनदान में एक छोटा सा होल होता है और उससे सनलाइट जब दीवार के ऊपर गिरती है तो आपको उस होल की साइज के कंपैरिजन में बड़ा ब्राइट स्पॉट आपको दिखाई देता है। तो ये जो फिनोमेना है इसको हम क्या बोलते हैं? Diffraction of light. क्या बोलेंगे इसको? डिफ्रैक्शन। तो डिफ्रैक्शन में क्या होगा कि लाइट किसी भी ऑब्स्टेकल से टकराएगी, टकरा के बैंड होगी और बैंड होके बड़े रीजन में फैल जाएगी, मतलब बड़े एरिया में आपको वो लाइट दिखाई देती है। तो इस फिनोमेना को हमने बोला था डिफ्रैक्शन। आज हम डिटेल में स्टडी करेंगे इसको, और जो डिफ्रैक्शन हम लोग स्टडी करेंगे उसका नाम है फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन। क्या नाम है इसका? Fraunhofer diffraction. Fraunhofer diffraction में क्या होगा कि एक प्लेन वेव फ्रंट हम एक स्लिट के ऊपर इंसिडेंट करेंगे और स्लिट के ऊपर इंसिडेंट होने के बाद जब वो डिफ्रैक्ट होकर उससे बाहर निकलेगा तो स्क्रीन के ऊपर आपको जितने एरिया में लाइट दिखाई देगी, है ना, वो अपन को कैलकुलेट करनी है कि कितने एरिया में आपको ब्राइटनेस दिखाई देगी और जो स्क्रीन के ऊपर आपको ब्राइटनेस दिखाई दे रही है उसकी विड्थ कितनी होगी। तो इसको हम डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है। तो किसको स्टडी करना है? डिफ्रैक्शन को। और कौन सा वाला डिफ्रैक्शन स्टडी करेंगे? Fraunhofer diffraction. तो इसके लिए हम एक स्लिट लेंगे और इसके ऊपर एक प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट करेंगे। क्या करना है? एक स्लिट लेनी है और उसके ऊपर एक प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट करना है। तो ये तो मान लो स्लिट, ध्यान से समझना है इसको, ये क्या हो गई? एक स्लिट हो गई। इसका साइज मान लो स्मॉल ए, तो स्मॉल ए साइज की एक स्लिट है और इसके ऊपर एक प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट करना है। अगर लाइट का सोर्स इनफाइनाइट डिस्टेंस पर रखा हुआ होता है तो उससे बनने वाला वेव फ्रंट कैसा होता है? प्लेन वेव फ्रंट होता है। उससे बनने वाला वेव फ्रंट कौन सी शेप का होगा? Plane wave front. लेकिन अगर हमें लैब के अंदर एक्सपेरिमेंट करना है तो लाइट के सोर्स को हम इनफाइनाइट पे तो रखेंगे नहीं, इसके लिए हम एक अरेंजमेंट करेंगे और उससे हम एक प्लेन वेव फ्रंट प्रोड्यूस करेंगे, एक तरह से प्लेन वेव फ्रंट बनाएंगे। तो उसके लिए हमको करना ये है कि एक कॉन्वेक्स लेंस लेना है और उस कॉन्वेक्स लेंस के फोकस के ऊपर, कहाँ पे? उसके फोकस के ऊपर हमें एक लाइट के सोर्स को रखना है। ये जो स्लिट है इससे कुछ डिस्टेंस के ऊपर हमने स्क्रीन को भी रखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक लेंस रखा और उसका जो फोकस है वहाँ पे हमने एक लाइट का सोर्स रख दिया। ये इस लेंस का फोकस है। अगर लेंस के फोकस के ऊपर लाइट का सोर्स रखोगे तो इससे आ, ये जो सोर्स है ये पॉइंट सोर्स है और इससे कौन सा वाला वेव फ्रंट निकलेगा बाहर? स्फेरिकल। ये जो स्फेरिकल वेव फ्रंट है जब ये इस लेंस के ऊपर इंसिडेंट होगा तो ये इस लेंस से पास होने के बाद प्लेन वेव फ्रंट में कन्वर्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप देख रहे हो यहाँ पे कि ये वाला जो पॉइंट होगा वेव फ्रंट का ये थोड़ा स्लो चलेगा और ये वाले जो पॉइंट्स होंगे जो वेव फ्रंट के ऊपर ऊपर और नीचे हैं ये थोड़े फास्ट चलेंगे। तो आप क्या देखोगे कि टी टाइम बाद में जब ये लेंस से पास होंगे तो वेव फ्रंट की पोजीशन ये बनेगी, यहाँ पे होगा, फिर अगली पोजीशन ये होगी, इस तरीके से पैरेलल, और वेव फ्रंट आगे बढ़ता बढ़ता इस स्लिट के ऊपर इंसिडेंट होगा। तो ये है अपना वेव फ्रंट, ठीक है। तो ये जो वेव फ्रंट यहाँ पे इंसिडेंट हो रहा है, कौन सा वेव फ्रंट है ये? प्लेन वेव फ्रंट है, ठीक है। अच्छा, प्लेन वेव फ्रंट को प्रोड्यूस कैसे किया अपन ने? तो प्रोड्यूस करने के लिए हमने एक लेंस लिया और लेंस के फोकस के ऊपर हमने लाइट का सोर्स रखा। अगर आप किसी भी कॉन्वेक्स लेंस के फोकस के ऊपर लाइट का सोर्स रखते हो तो उससे जो स्फेरिकल वेव फ्रंट होगा वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? प्लेन वेव फ्रंट के अंदर। ये चीज़ समझ में आई क्या? तो कॉन्वेक्स लेंस के फोकस के ऊपर अगर हमने लाइट का सोर्स रखा तो इससे जो स्फेरिकल वेव फ्रंट बनेगा वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है? प्लेन वेव फ्रंट के अंदर कन्वर्ट होता है, ठीक है। अब अपन को क्या करना है, इस प्लेन वेव फ्रंट को ऑब्जर्व करना है कि ये वाला जो प्लेन वेव फ्रंट है ये आगे किस तरीके से पास होगा, ठीक है। तो इसका कुछ नाम रख देते हैं ए बी। ये कोई ए बी वेव फ्रंट है जो यहाँ पे स्लिट के ऊपर इंसिडेंट हो रहा है। अच्छा, जो स्लिट है उसकी विड्थ थोड़ी ज़्यादा है, तो इस वेव फ्रंट के ऊपर जितने भी पॉइंट्स होंगे वो सबके सब किसकी तरह काम करेंगे? एक सोर्स की तरह काम करेंगे। ये जितने भी पॉइंट्स हैं स्लिट के ऊपर ये सबके सब किसकी तरह काम कर रहे हैं? एक सोर्स की तरह काम करेंगे। तो यहाँ पे स्लिट तो एक ही है, यहाँ पे सिंगल स्लिट हमने यूज करी है, लेकिन इसके ऊपर जितने भी पॉइंट्स हैं सबके सब एक सोर्स की तरह बिहेव करेंगे। सोर्स की तरह बिहेव करेंगे तो आप इतनी सी ये जो लेंथ है वेव फ्रंट की, इसके ऊपर कितने पॉइंट एज्यूम कर सकते हो? इनफाइनाइट। तो हम क्या बोलेंगे कि यहाँ से इनफाइनाइट पॉइंट सोर्सेज से लाइट वेव्स बाहर निकलेंगी। मतलब ये जो वेव फ्रंट यहाँ पे इंसिडेंट हुआ स्लिट के ऊपर, इसके ऊपर जितने भी पॉइंट्स हैं सबके सब किसकी तरह बिहेव करेंगे? एक सोर्स की तरह बिहेव करेंगे। और कितने पॉइंट सोर्स हम यहाँ पे कंसिडर करेंगे? तो इनफाइनाइट पॉइंट सोर्स हमको कंसिडर करने हैं। ये बात समझ में आ गई सबको? अच्छा, अब यहाँ से वेव फ्रंट बाहर निकला और स्क्रीन के ऊपर पहुंचेगा, तो स्क्रीन के ऊपर पैटर्न जो भी बनेगा उसको क्लियर देखने के लिए हम एक और लेंस यूज करेंगे, ताकि हम जो पैटर्न बने उसको फोकस कर पाए, उसको क्लियर क्लियरिटी से हम देख पाए कि कहाँ पे ब्राइटनेस मिल रही है और कहाँ पे डार्कनेस मिल रही है। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम एक और लेंस यहाँ पे लगा देंगे इसके सामने। तो ये हमने एक और लेंस लगा दिया, ये भी कॉन्वेक्स लेंस है। अब ये जो प्लेन वेव फ्रंट है इस इसके ऊपर जितने भी पॉइंट्स हैं सबके सब एक सोर्स की तरह बिहेव कर रहे हैं। मान लो कि इसके ऊपर 100 पॉइंट सोर्स है, ये फर्स्ट नंबर का पॉइंट सोर्स है, यहाँ पे होगा 50 नंबर का पॉइंट सोर्स, फिर जस्ट नीचे क्या होगा 51 होगा, फिर यहाँ पे क्या होगा 100। तो मैंने यहाँ पे दो ग्रुप बना दिए। ये जो 100 पॉइंट सोर्स है, सपोज कर लिया कि भाई इस वेव फ्रंट के ऊपर कितने पॉइंट सोर्स हैं, 100।
हंड्रेड भी मान सकते हो, टू हंड्रेड भी मान सकते हो, फाइव हंड्रेड भी मान सकते हो, कितने भी, लेकिन हमने हंड्रेड पॉइंट सोर्स मान लिए और उसके अकॉर्डिंग हम कैलकुलेशन कर रहे हैं। तो ये जो हंड्रेड पॉइंट सोर्स होंगे इनको हमने दो पार्ट में डिवाइड कर लिया, फिफ्टी ऊपर है और फिफ्टी नीचे है, ठीक है। ये जो फर्स्ट नंबर का पॉइंट सोर्स होगा इससे जो सेकेंडरी वेवलेट्स चलेंगी, ठीक है, उनको अगर स्क्रीन के सेंटर पे पहुंचना है, पहले सेंटर पे देखेंगे कि ब्राइटनेस मिलेगी या डार्कनेस। तो पहला जो पॉइंट सोर्स है यहाँ से जो सेकेंडरी वेवलेट्स चलेंगी उनको अगर स्क्रीन के सेंटर के ऊपर पहुंचना है तो उनको ये वाली डिस्टेंस ट्रेवल करनी पड़ेगी। और इसी तरीके से जो हंड्रेड नंबर का पॉइंट सोर्स है इससे जो सेकेंडरी वेवलेट्स चलेंगी अगर उनको स्क्रीन के सेंटर पे पहुंचना है तो उनको ये वाली डिस्टेंस ट्रेवल करनी है। अब आप डायग्राम के अंदर सिमेट्री देख सकते हो कि ये वाली डिस्टेंस ये वाले ये वाली डिस्टेंस बराबर है, इसलिए ये जो डिस्टेंसेज होंगी दोनों जो स्क्रीन पे स्क्रीन के सेंटर के ऊपर पहुंचने में ये जो दोनों सोर्सेज हैं यानी वन नंबर और हंड्रेड नंबर, इनसे चलने वाली सेकेंडरी वेवलेट्स ट्रेवल करेंगी, ये डिस्टेंस दोनों के लिए क्या होगी, इक्वल होगी। सिमेट्री दिखाई दे रही है कि डायग्राम में? पहले नंबर का जो पॉइंट सोर्स होगा और हंड्रेड नंबर का जो पॉइंट सोर्स होगा इनसे चलने वाली सेकेंडरी वेवलेट्स क्या करेंगी, स्क्रीन के सेंटर पे पहुंचने में बराबर डिस्टेंस ट्रेवल करेंगी। और अगर इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करके यहाँ पे पहुंचेंगी तो इनके बीच का पाथ डिफरेंस कितना होगा, जीरो। पाथ डिफरेंस क्रिएट ही नहीं होगा। अगर पाथ डिफरेंस नहीं होगा तो यहाँ पे जो फेज डिफरेंस है और पाथ डिफरेंस है वो जीरो बनेगा और इसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पे कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन होगा। दो लाइट वेव्स का कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन कब कब होता है, जब उनके बीच में फेज डिफरेंस होता है या पाथ डिफरेंस होता है जीरो, या फेज डिफरेंस हो सकता है two pi, four pi, six pi, है ना। और पाथ डिफरेंस कितना हो सकता है, lambda, two lambda, three lambda, पढ़ा था ना अपन ने। तो हमने ये वाला जो पॉइंट है, ये जो वेव फ्रंट है इसके ऊपर हंड्रेड पॉइंट सोर्स एज्यूम कर लिए। मान लिया कि इसके ऊपर इनफाइनाइट पॉइंट सोर्स होंगे लेकिन फिर भी हंड्रेड एज्यूम कर लिए कि हंड्रेड पॉइंट सोर्स है सपोज करो। तो वन नंबर का जो पॉइंट सोर्स है इससे जो सेकेंडरी वेवलेट चलेंगी वो स्क्रीन के सेंटर पे पहुंचेंगी, उनको ये वाली डिस्टेंस ट्रेवल करनी है। फिर ये जो लास्ट वाला पॉइंट है हंड्रेड नंबर का पॉइंट सोर्स है, इससे जो सेकेंडरी वेवलेट्स चलेंगी वो जब स्क्रीन के सेंटर पे पहुंचेंगी तो उनको भी इतना ही डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा। अगर वो सेम डिस्टेंस कवर कर रही है, अगर ये secondary wavelet same distance cover करके स्क्रीन के सेंटर के ऊपर पहुंचेंगी तो इनके बीच का जो पाथ डिफरेंस है वो कितना होगा, जीरो रहेगा। पाथ का कोई डिफरेंस ही नहीं है तो एक साथ पहुंच गई वहां पे, जीरो पाथ डिफरेंस है। और जीरो पाथ डिफरेंस अगर दो लाइट वेव्स के बीच में होता है तो कौन सा सुपरपोजिशन होगा, कंस्ट्रक्टिव। ये फर्स्ट लाइट वेव है और ये सेकंड लाइट वेव है और ये आपस में ऐड हो रही है और इनका जो पाथ डिफरेंस है वो कितना है, जीरो। अगर ये जीरो पाथ डिफरेंस के साथ में ओवरलैप करती हैं, तो ये वाला जो सुपरपोजिशन है इसको हम बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन, यानी कि स्क्रीन के सेंटर के ऊपर आपको क्या मिलेगी, ब्राइटनेस मिलेगी, ठीक है। अच्छा, ये तो हमने वन नंबर और हंड्रेड नंबर के पॉइंट सोर्स की बात करी। इसी तरीके से वन नंबर से जस्ट नीचे क्या होगा, टू नंबर का पॉइंट सोर्स होगा, इससे सेकेंडरी वेवलेट्स स्क्रीन के सेंटर के ऊपर पहुँच रही होंगी, और हंड्रेड से जस्ट ऊपर क्या होगा, नाइन्टी नाइन, इससे भी जो सेकेंडरी वेवलेट्स है वो स्क्रीन के सेंटर के ऊपर पहुँच रही होंगी। क्या इनको भी बराबर डिस्टेंस कवर करनी पड़ेगी? डायग्राम से समझ में आ रहा होगा कि ये वाली जो सेकंड और ये 99 नंबर की सेकेंडरी वेवलेट्स है, ये भी जब स्क्रीन के सेंटर पे पहुंचेंगी तो इनको भी बराबर डिस्टेंस कवर करनी पड़ेगी। अगर ये बराबर डिस्टेंस कवर करके स्क्रीन के सेंटर के ऊपर पहुँच रही हैं तो इसका मतलब इनके बीच में भी पाथ डिफरेंस हो गया जीरो, और जीरो पाथ डिफरेंस होगा तो कौन सा सुपरपोजिशन, कंस्ट्रक्टिव। इनका मतलब ये भी ऐड होंगी। कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन का मतलब है दोनों लाइट वेव्स आपस में ऐड हो रही हैं, ऐड होंगी ये, ठीक है। फिर टू नंबर के पॉइंट सोर्स से थोड़ा नीचे आ जाओ, क्या होगा, थ्री नंबर का पॉइंट सोर्स होगा, और 99 से जस्ट ऊपर क्या होगा, 98 नंबर का पॉइंट सोर्स होगा। उनसे जब सेकेंडरी वेवलेट्स स्क्रीन के सेंटर के ऊपर पहुँच रही होंगी तो इनके बीच का पाथ डिफरेंस भी क्या रहेगा, जीरो। समझ में आ रही है क्या बात? इसका मतलब ये है कि ऊपर जितने भी पॉइंट सोर्स है, जैसे 50 पॉइंट सोर्स है, इनका एक एक पॉइंट सोर्स के साथ नीचे वाले ग्रुप में पेयर बनेगा। वन का हंड्रेड के साथ बना, टू का नाइन्टी नाइन, थ्री का नाइन्टी एट, फोर का नाइन्टी सेवन, इस तरीके से ये फिफ्टी जो पॉइंट सोर्स होंगे इनका एक पेयर बनेगा नीचे वाले फिफ्टी पॉइंट सोर्सेज के साथ। और अगर ये फिफ्टी और फिफ्टी पॉइंट सोर्सेज से आने वाली जो लाइट वेव्स है, अगर ये जीरो पाथ डिफरेंस के साथ में सुपरइम्पोज हो रही है तो हमेशा आपको कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन ही मिलेगा, और कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन मिलेगा तो स्क्रीन के सेंटर पे आपको क्या मिलेगी, ब्राइटनेस मिलेगी। तो स्क्रीन का सेंटर सबसे ज़्यादा चमक रहा होता है डिफ्रैक्शन के अंदर। स्क्रीन का सेंटर सबसे ज़्यादा क्यों चमकेगा, क्योंकि पूरा का पूरा वेवफ्रंट वहाँ पे पहुँच रहा है, पूरा का पूरा वेवफ्रंट वहाँ पे, उससे जितने भी पॉइंट सोर्स हैं उनसे एमिट होने वाली जो लाइट वेव्स है वो ऐड हो रही है, और ऐड होने से स्क्रीन का सेंटर क्या होगा, ब्राइट दिखेगा आपको, चमकेगा। इसको हम बोलते हैं सेंट्रल मैक्सिमा। क्या बोलते हैं इसको, सेंट्रल मैक्सिमा, क्योंकि यहाँ पे आपको मैक्सिमम इंटेंसिटी दिखाई दे रही है, इसलिए इसका नाम क्या रखा, सेंट्रल मैक्सिमा नाम रख दिया। सेंटर पे बन रहा है ये और इंटेंसिटी मैक्सिमम है, इसलिए इसका क्या नाम रखा, सेंट्रल मैक्सिमा। ठीक है, ये चीज क्लियर है एकदम। अब ये तो स्क्रीन के सेंटर की बात हुई, लेकिन स्क्रीन के सेंटर से अगर दूर कोई पॉइंट हो तो वहां पे आपको ब्राइटनेस मिलेगी या डार्कनेस, अब वो आपको कैलकुलेट करनी है। तो उसके लिए हम वापस से देखो इसी डायग्राम पे आते हैं, और ये चीज़ मैं यहाँ पे मिटा देता हूँ एक बार, क्योंकि इसका काम हो चुका है। स्क्रीन के सेंटर पे आपको क्या मिलेगा, सेंट्रल मैक्सिमा मिलेगा, वो समझाना था, इसके लिए हमने इस डायग्राम को बनाया था। अब मैं वापस से ये लाइन से एज्यूम कर लेता हूँ। अब मैं स्क्रीन के सेंटर से और कुछ डिस्टेंस के ऊपर, ये मान लो कोई पी पॉइंट है, यहाँ पे एक्स डिस्टेंस पे मान लेते हैं, यहाँ पे आपको ब्राइटनेस मिलेगी या डार्कनेस मिलेगी, ये हम कैलकुलेट करके देखेंगे। अब पहले तो हमने कहाँ पे चेक किया, सेंटर पे। तो सेंटर पे तो पता चल गया कि यहाँ पे क्या मिलती है, ब्राइटनेस मिलती है। यहाँ पे बनेगा सेंट्रल मैक्सिमा। ब्राइट फ्रिंज को यहाँ पर मैक्सिमा बोलेंगे। देखो सेंटर पे आपको ब्राइटनेस मिलेगी, उसको हम बोलेंगे सेंट्रल मैक्सिमा। इसके अलावा जो ब्राइटनेस आपको मिलेगी स्क्रीन के ऊपर, जहाँ जहाँ आपको ब्राइट ब्राइटनेस मिलेगी या ब्राइट फ्रिंजेज मिलेंगी, उनको हम क्या बोलते हैं, उनको हम बोलते हैं सेकेंडरी मैक्सिमा। सेंटर पे जो मैक्सिमा होता है उसको हम प्राइमरी मानते हैं एक तरह से, और इसके अलावा जितने भी ब्राइट फ्रिंजेस बनेंगे, जितने भी आपको मैक्सिमा मिलेंगे, वो सब क्या होंगे, सेकेंडरी बोले जाएंगे। क्या बोले जाएंगे वो, सेकेंडरी। तो जितने भी आपको मैक्सिमा मिलेंगे सेंटर के अलावा, उनको हमको बोलना है सेकेंडरी मैक्सिमा। बात समझ में आई? ठीक है, तो ये है सेंट्रल मैक्सिमा। अब जो बनेंगे बाकी जो भी होंगे, फर्स्ट नंबर का, सेकंड नंबर का, थर्ड नंबर का, जो भी बनेगा उसको हम सेकेंडरी मैक्सिमा बोलेंगे। और जहाँ पे आपको डार्कनेस मिल रही होगी, मिनिमम इंटेंसिटी मिल रही होगी, उसको हम क्या बोलेंगे, सेकेंडरी मिनिमा। मिनिमा का मतलब मिनिमम इंटेंसिटी। ठीक है, तो सेकेंडरी मिनिमा का मतलब क्या होगा कि वो पॉइंट जहाँ पे आपको मिनिमम इंटेंसिटी मिल रही है, और सेकेंडरी मैक्सिमा का मतलब क्या होगा, वो पॉइंट जहाँ पे आपको मैक्सिमम इंटेंसिटी मिलेगी। तो ये ए से लेके बी तक ये पूरा का पूरा वेव फ्रंट है। अब यहाँ से वापस से हम 100 पॉइंट सोर्स यहाँ पे एज्यूम कर लेते हैं। ये फर्स्ट नंबर का पॉइंट सोर्स है और ये 100 नंबर का पॉइंट सोर्स है। अब यहाँ से सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट होंगी और ये जो सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट होंगी वो स्क्रीन के पी पॉइंट के ऊपर पहुंचेंगी। सबसे पहले हम फर्स्ट नंबर और 100 नंबर इन दोनों पॉइंट्स पॉइंट सोर्सेज से जो सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट होंगी, इनको आप लाइट सोर्स मानो एक तरह से, ये एक लाइट सोर्स है, ये एक लाइट सोर्स है। तो इससे जो सेकेंडरी वेवलेट्स यानी लाइट वेव्स बाहर निकलेंगी उनको पी पॉइंट के ऊपर पहुंचना है, तो उनको कितना कितना डिस्टेंस कवर करनी पड़ेगी। तो देखो डायग्राम के अंदर फर्स्ट नंबर से जो लाइट वेव चल रही है उसको अगर स्क्रीन के पी पॉइंट के ऊपर पहुंचना है तो इस तरीके से उसको ये वाली डिस्टेंस कवर करनी पड़ेगी, ये वाली डिस्टेंस कवर करनी है उसको, ठीक है, ये वाली डिस्टेंस उसको क्या करनी है, कवर करनी पड़ेगी। और ये जो हंड्रेड नंबर का पॉइंट सोर्स है, यहाँ से जो सेकेंडरी वेवलेट्स चलेंगी, अगर उनको स्क्रीन के ऊपर इस पी पॉइंट के ऊपर पहुंचना है तो उनको ये वाली डिस्टेंस कवर करनी है। क्या इस बार दोनों डिस्टेंस बराबर है? नहीं, इस बार दोनों डिस्टेंस क्या है, अलग अलग है। ये वाली डिस्टेंस कम है, ये वाली डिस्टेंस ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, एक पाथ डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। पाथ डिफरेंस का मतलब है जैसे ये दो सेंटीमीटर लेंथ है, ये थ्री सेंटीमीटर लेंथ है, तो एक सेंटीमीटर का डिफरेंस आ गया ना, उसी को हम क्या बोलते हैं, पाथ डिफरेंस। तो फर्स्ट नंबर का जो पॉइंट सोर्स है और हंड्रेड नंबर का जो पॉइंट सोर्स है, उससे जो सेकेंडरी वेवलेट्स स्क्रीन के ऊपर पी पॉइंट के ऊपर पहुंचेंगी, उनके बीच में क्या क्रिएट हो गया, एक पाथ डिफरेंस क्रिएट हुआ। अगर पाथ डिफरेंस क्रिएट हो गया तो अब आपको ये चेक करना है कि वो पाथ डिफरेंस कितना हो कि आपको ब्राइटनेस मिले और कितना हो कि आपको डार्कनेस मिले। तो ये अपन चेक करेंगे। तो पहले पाथ डिफरेंस कैलकुलेट कर लेते हैं कि ये पाथ डिफरेंस है कितना, तभी तो अपन बाद में उसको चेक कर पाएंगे कि ब्राइटनेस मिलेगी या डार्कनेस। तो एक काम करते हैं, इन दोनों लाइनों की लेंथ का डिफरेंस फाइंड कर लेते हैं।
जो लाइनों की लेंथ का डिफरेंस होगा वही क्या होगा, पाथ डिफरेंस होगा। समझ में आया ना? तो आपको क्या करना है इसके लिए, देखो तरीका ये काम में लेना है कि छोटी लाइन से बड़ी लाइन पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। ये परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। अब आप आगे आगे क्या देख रहे हो यहाँ पे कि ये वाली जो डिस्टेंस है और ये वाली जो डिस्टेंस है ये ऑलमोस्ट इक्वल होगी। देखो यहाँ पे हमने टेक्निक क्या काम में ली कि जब दो लाइनों के बीच में एक स्मॉल एंगल होता है तो छोटी लाइन से बड़ी लाइन पे जब आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे तो इस परपेंडिकुलर के इधर वाली ये जो डिस्टेंस होगी ना, ये वाली दोनों डिस्टेंस ये ऑलमोस्ट इक्वल होंगी और ये जो डिस्टेंस बचेगी ये इन दोनों लाइनों की लेंथ के डिफरेंस के बराबर होगी। समझ में आया? तो यहाँ पे भी एक छोटी लाइन है, एक बड़ी लाइन है, तो आपको क्या करना है, छोटी लाइन से बड़ी लाइन पे एक, पर, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। ये लो जी परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। अब ये जो पॉइंट मिला एम, इसके इधर वाली जो जो ये दोनों डिस्टेंस होंगी जैसे ए पी और एम पी, ये दोनों क्या होंगी यहाँ पे, कौन कौन सी डिस्टेंस है, ए पी, ए पी और एम पी, ये क्या है ऑलमोस्ट इक्वल होंगी। तो बचा क्या फिर, बी एम बचा। तो बी एम क्या होगा यहाँ पे, बी एम होगा पाथ डिफरेंस। समझ में आई ये बात? पाथ डिफरेंस का मतलब ये दोनों जो सेकेंडरी वेवलेट्स चलेंगी ए और बी पॉइंट से, इनके बीच में पाथ का डिफरेंस कितना आएगा, तो वो आएगा बी एम। बी एम कैलकुलेट करके देखना है अपन को। तो बी एम को कैसे कैलकुलेट करोगे, तो उसके लिए देखो बिल्कुल आसान तरीका है। ये वाला एंगल मान लो थीटा, ये वाला एंगल कितना मान लिया थीटा। तो ये जो राइट एंगल ट्रायंगल आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, दिखा गया सबको? ये वाला जो राइट एंगल ट्रायंगल है, ये वाली ट्रायंगल की बात कर रहे हैं अपन। इस राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर एंगल के सामने ये क्या हो गया परपेंडिकुलर, और ये क्या हो गया हाइपोटेनियस, है ना। ये हाइपोटेनियस है यहाँ पे, ये तो परपेंडिकुलर ऐसे ड्रॉ किया तो ये हो गया परपेंडिकुलर, ये हो गया हाइपोटेनियस, और ये क्या होगा बेस होगा। तो आपको हाइपोटेनियस दे रखा है, कितना है ए के बराबर है, है ना। हाइपोटेनियस की लेंथ पता है ना, जो स्लिट की विड्थ है उसके बराबर होगी स्मॉल ए, और ये क्या है परपेंडिकुलर जो हमें कैलकुलेट करना है। तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस में क्या रिलेशन होता है, साइन थीटा। तो मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पे, sine theta equals to, sine theta equals to B M upon A. तो बी एम इक्वल्स टू क्या आएगा, ए साइन थीटा। आया कि नहीं आया? और इसी को हम क्या बोल रहे हैं, पाथ डिफरेंस। तो पाथ डिफरेंस हमने कैलकुलेट कर लिया कि इन दोनों सेकेंडरी वेवलेट्स के बीच में पाथ डिफरेंस कितना क्रिएट होगा, ये होगा ए साइन थीटा के बराबर। ठीक है, अब हमको ये चेक करना है कि यहाँ पे ब्राइटनेस मिलेगी या डार्कनेस। पाथ डिफरेंस तो हमने कैलकुलेट कर लिया फर्स्ट और हंड्रेड नंबर के पॉइंट सोर्स के बीच में, लेकिन अभी हमें ये नहीं पता चला कि यहाँ पे आपको ब्राइटनेस मिलेगी या डार्कनेस। तो इसको अलग से चेक करते हैं अपन। ये डायग्राम मैं वापस से ड्रॉ कर रहा हूँ, छोटे वाला। ये जो ट्रायंगल मैंने बनाया है ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ए पॉइंट बी पॉइंट, और ये हो गया यहाँ पे परपेंडिकुलर, जिसको हमने क्या बोला, एम। ये क्या हो गया यहाँ पे, परपेंडिकुलर हो गया। क्या बोल रखा है इसको, एम बोल रखा है हमने कि ये एम पॉइंट है। आया कि नहीं आया समझ में? ठीक है, ये वाली साइज है ए, ऐसे दिखा रखा है ना डायग्राम में, तो वही डायग्राम मैंने वापस से बना लिया, इसको अलग से समझेंगे अपन। ठीक है, हमने ये बोला कि जो फर्स्ट नंबर का पॉइंट सोर्स है और हंड्रेड नंबर का पॉइंट सोर्स है, फर्स्ट नंबर का पॉइंट सोर्स यहाँ पे है, हंड्रेड नंबर का पॉइंट सोर्स यहाँ पे है। इनसे जो सेकेंडरी वेवलेट्स आ रही है उनके बीच में पाथ डिफरेंस कितना है, बी एम, ये है पाथ डिफरेंस। ठीक है, आगे वाली जो डिस्टेंसेज है उनको हमने क्या मान रखा है, इक्वल मान रखा है। ये वाली आगे जो डिस्टेंस होगी ना, मतलब इस परपेंडिकुलर के इधर जो डिस्टेंस है उसको हम इक्वल मानेंगे, तो पाथ डिफरेंस ये है यहाँ पे। ठीक है, अब मैं अलग-अलग कंडीशंस पे चेक कर रहा हूँ कि पाथ डिफरेंस लैम्डा हो सकता है, टू लैम्डा हो सकता है, थ्री लैम्डा बाई टू हो सकता है, फाइव लैम्डा बाई टू हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो उसके अकॉर्डिंग अपन चेक करेंगे कि ये हंड्रेड जो पॉइंट सोर्स है इनसे जो सेकेंडरी वेवलेट्स जाएंगी स्क्रीन के ऊपर उनके बीच में कौन सा सुपरपोजिशन होगा। तो मैंने मान लिया कि ये जो पाथ डिफरेंस है ये कितना है, इसको लैम्डा कंसिडर कर लिया। क्या कंसिडर किया, लैम्डा। मान लिया कि ये लैम्डा पाथ डिफरेंस है, ऐसा मान लिया एक बार। ठीक है, चेक कर रहा हूँ मैं इसको। तो ये अगर पाथ डिफरेंस लैम्डा है, ठीक है, तो क्या होगा यहाँ पे, ये जो ट्रायंगल बन रहा है यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल, इसको मैं दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूँ इक्वल पार्ट्स में। देखो ये जो टोटल डिस्टेंस है ये कितनी है, ए के बराबर है, ये हाफ डिस्टेंस कितनी होगी, ए बाई टू होगी। तो ये जो स्लिट का सेंटर पॉइंट है, मतलब ये जो स्लिट का सेंटर पॉइंट है ये वाला पॉइंट, यहाँ से मैं पी पॉइंट को ज्वाइन करूंगा, ज्वाइन कर देता हूँ। देखो यहाँ पी पॉइंट को ऐसे ज्वाइन कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये वाली लाइन मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है, ये मैंने ऐसे ड्रॉ किया, ठीक। तो इस परपेंडिकुलर के इधर वाले डिस्टेंसेस तो हम क्या मानते हैं, इक्वल, क्योंकि ये जो लाइनें हैं ये ऑलमोस्ट पैरेलल मानी जा सकती है, क्योंकि एक्चुअल में जो स्क्रीन है वो इस स्लिट से काफ़ी दूर होता है, और ये स्लिट इतनी बड़ी नहीं होती, थोड़ी छोटी होती है, क्योंकि यहाँ पे डायग्राम क्लियर बने इसलिए मैं इतनी बड़ी दिखा रहा हूँ आपको। बाकी तो आप देखते हो कि रोशनदान में जो होल होता है वो कितना छोटा होता है और दीवार थोड़ी दूर होती है, तो उसके ऊपर जब लाइट गिरती है तो आपको जो ब्राइट स्पॉट दिखाई देता है उसी को हम क्या बोलते हैं, डिफ्रैक्शन पैटर्न बोलते हैं। तो उसमें स्लिट क्या होती है, बहुत छोटी होती है, और स्क्रीन क्या होता है, दूर होता है। तो अगर स्लिट से स्क्रीन दूर रहेगा तो ये जो एंगल बनेगा यहाँ पे बहुत छोटा बनेगा, और छोटा बनेगा तो ये तीनों लाइनें क्या होंगी, ऑलमोस्ट पैरेलल टाइप की आपको दिखाई देंगी, ठीक है। तो आगे वाली डिस्टेंस तो अपन इक्वल मान लेते हैं। अगर ये तीनों लाइनें ऑलमोस्ट पैरेलल हैं तो ये एंगल 90 है तो ये एंगल भी यहाँ पे 90 बनेगा कि आप परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हो इसके ऊपर, तो ये 90 ये भी 90। तो हमने यहाँ पे देखा कि ये जो बड़े वाला ट्रायंगल है इसमें ये वाला एंगल है थीटा, ये एंगल कितना था थीटा, और ये जो छोटे वाला ट्रायंगल है इसमें ये वाला एंगल कितना है, ये भी थीटा है।
बड़े वाले ट्रायंगल में ये वाला एंगल 90 है, छोटे वाले ट्रायंगल में ये एंगल 90 है। अगर किसी भी ट्रायंगल में दो एंगल बराबर होते हैं, तीसरा तो अपने आप ही बराबर होगा। और किसी भी ट्रायंगल में अगर तीनों एंगल बराबर होते हैं तो उसको अपन क्या बोलते हैं, सिमिलर ट्रायंगल्स बोलते हैं। मतलब ये जो छोटे वाला ट्रायंगल है और ये जो बड़े वाला ट्रायंगल है, ये दोनों क्या है, सिमिलर ट्रायंगल्स हैं। और सिमिलर ट्रायंगल्स की प्रॉपर्टी क्या होती है, उनमें साइड्स का रेशो इक्वल होता है। साइड्स का रेशो क्या होगा, इक्वल होगा। जैसे मान लो कि ये टोटल डिस्टेंस है ए, तो ये डिस्टेंस कितनी ली है अपन ने, ए बाई टू। तो उसी तरीके से अगर ये लैम्डा है तो ये डिस्टेंस कितनी होगी, लैम्डा बाई टू होगी, इसकी हाफ होगी। ये टोटल ए है, ये इसका आधा है, तो ये टोटल लैम्डा है तो ये इसका आधा होना चाहिए, क्योंकि साइड्स का रेशियो क्या होता है, इक्वल। ये बात समझ में आई क्या? ठीक है, तो ये लैम्डा है तो ये लैम्डा बाई टू होगा यहाँ पे। अच्छा, ये लैम्डा बाई टू है तो इससे क्या होगा, अब अब समझना, अब इंपॉर्टेंट बात है। ये वन नंबर का पॉइंट सोर्स है, ये हंड्रेड का है, यहाँ पे क्या होगा, फिफ्टी नंबर का पॉइंट सोर्स होगा और जस्ट नीचे क्या होगा, फिफ्टी वन, ऐसा होगा ना। अब एक चीज़ सोच के बताओ कि फर्स्ट नंबर के पॉइंट सोर्स से जो सेकेंडरी वेवलेट्स जा रही हैं और फिफ्टी वन नंबर के पॉइंट सोर्स से जो सेकेंडरी वेवलेट्स जा रही हैं, उनके बीच में पाथ डिफरेंस कितना है, लैम्डा बाई टू, क्योंकि आगे वाले डिस्टेंस तो हम इक्वल मानेंगे। तो ये आ गया पाथ डिफरेंस, फर्स्ट नंबर का पॉइंट सोर्स और 51 नंबर का पॉइंट सोर्स, इनसे जाने वाली सेकेंडरी वेवलेट्स के बीच में पाथ डिफरेंस क्रिएट हो गया लैम्डा बाई टू। अगर path difference lambda by two होता है दो लाइट वेव्स के बीच में, तो कौन सा सुपरपोजिशन होता है? ये फर्स्ट लाइट वेव है, दूसरी light wave lambda by two distance बाद में यहाँ से स्टार्ट कर रही है, कौन सा सुपरपोजिशन है ये? डिस्ट्रक्टिव। दोनों एक दूसरे के अपोजिट है वेव्स, अपोजिट है तो एक दूसरे को कैंसिल करेंगी। इसका मतलब अब जो सुपरपोजिशन होगा lambda by two path difference होने की वजह से, देखो एक वेव जो कंप्लीट साइकिल में डिस्टेंस ट्रेवल करती है उसको लैम्डा बोलते हैं, तो ये यहाँ से यहाँ तक का लैम्डा होगा, तो ये आधा हुआ ना इसका लैम्डा बाई टू। तो lambda by two path difference के साथ में अगर दो लाइट वेव्स आपस में सुपरइम्पोज करेंगी तो हमेशा कौन सा सुपरपोजिशन होता है? डिस्ट्रक्टिव। कौन सा सुपरपोजिशन है वो? डिस्ट्रक्टिव। अगर ये डिस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन है तो इसका मतलब लाइट वेव्स आपस में कैंसिल होंगी, और ये जो फर्स्ट नंबर का पॉइंट पॉइंट सोर्स है इससे जो सेकेंडरी वेवलेट्स जा रही हैं और 51 नंबर का जो पॉइंट सोर्स है इससे जो सेकेंडरी वेवलेट्स जा रही हैं वो आपस में कैंसिल। तो पी पॉइंट के ऊपर जब वो पहुंच रही है ना तो उनके बीच में lambda by two path difference होने की वजह से वो आपस में कैंसिल हो जाती है। अब ऐसे मैं दो पॉइंट सोर्स वापस से एज्यूम कर रहा हूँ, फर्स्ट के जस्ट नीचे क्या क्या होगा, सेकेंड नंबर पॉइंट सोर्स, और 51 के जस्ट नीचे क्या होगा, 52। समझ में आया? और उनकी उनसे जो सेकेंडरी वेवलेट्स जाएंगी, क्योंकि इससे जितना अपन ने नीचे यहाँ पे सेकेंड पॉइंट सोर्स कंसिडर किया है 51 से जस्ट नीचे यहाँ पे भी उतना ही नीचे, मतलब अपन ने 52 नंबर का पॉइंट सोर्स कंसिडर किया है, तो ये जो सेकेंडरी वेवलेट्स जाएंगी इनके बीच का पाथ डिफरेंस भी लैम्डा बाई टू ही रहेगा। आप दो दो के पेयर बनाते जाओ, आपको इजीली समझ में आ जाएगा। जैसे वन का फिफ्टी वन के साथ बना, टू का फिफ्टी टू के साथ, थ्री का फिफ्टी थ्री के साथ, ऐसे करते करते जब आप फिफ्टी पे आओगे तो फिफ्टी का पेयर किसके साथ बनेगा, हंड्रेड के साथ। फिफ्टी नंबर का जो पॉइंट सोर्स है, इससे जो सेकेंडरी वेवलेट जा रही है उनके लिए ये वाली डिस्टेंस कितनी है, लैम्डा बाई टू। उनके लिए ये वाली डिस्टेंस कितनी हुई, लैम्डा बाई टू। और हंड्रेड नंबर का जो पॉइंट सोर्स है, यहाँ से जो सेकेंडरी वेवलेट जा रही है उनके लिए ये डिस्टेंस कितनी है, लैम्डा। आगे वाली डिस्टेंस तो बराबर ही है, तो ये जो डिस्टेंस है लैम्डा बाई टू और ये जो डिस्टेंस है लैम्डा, इनमें डिफरेंस कितना है, लैम्डा बाई टू का डिफरेंस है। ये लैम्डा है, ये लैम्डा बाई टू है, तो डिफरेंस तो लैम्डा बाई टू का ही चल रहा है अभी भी। बात समझ में आई क्या? जब आप दो दो के ऐसे पैर लोगे ना, ऐसे नीचे आते जाओगे तो फिफ्टी का पेयर बनेगा हंड्रेड के साथ। जैसे वन का फिफ्टी वन के साथ बना, टू का फिफ्टी टू के साथ, थ्री का फिफ्टी थ्री के साथ, तो फिफ्टी का हंड्रेड के साथ बनेगा। और आप क्या देख रहे हो कि इन पेयर्स के अंदर हर एक जो दो पॉइंट सोर्स हैं उनके बीच में जो पाथ डिफरेंस चल रहा है वो लैम्डा बाई टू का चल रहा है। और लैम्डा लैम्डा बाई टू का पाथ डिफरेंस अगर होता है तो कौन सा सुपरपोजिशन होगा, डिस्ट्रक्टिव। इसका मतलब ऊपर वाले जो 50 पॉइंट सोर्स होंगे इनसे जो सेकेंडरी वेवलेट्स जा रही है और नीचे वाले जो 50 पॉइंट सोर्स हैं इनसे जो सेकेंडरी वेवलेट्स जा रही है ये आपस में कैंसिल हो जाती है। तो स्क्रीन के ऊपर आपको पी पॉइंट पे कितनी इंटेंसिटी मिलेगी, जीरो, क्योंकि 50 के इस ग्रुप ने नीचे वाले 50 के ग्रुप को कैंसिल कर दिया। बात समझ में आई क्या? इसलिए आपको पी पॉइंट के ऊपर कुछ भी इंटेंसिटी नहीं मिलेगी। तो पहली जो कंडीशन आ गई मिनिमम इंटेंसिटी की, जिसको हम बोलते हैं मिनिमा, वो क्या होगा कि अगर ये पाथ डिफरेंस, इसकी टर्म्स में लिख रहा हूं मैं कि अगर ये पाथ डिफरेंस जो हमने कैलकुलेट किया था ए साइन थीटा, अगर ये लैम्डा होगा तो आपको फर्स्ट सेकेंडरी मिनिमा मिलेगा। फर्स्ट टाइम आपको स्क्रीन के सेंटर से फर्स्ट टाइम आपको मिनिमम इंटेंसिटी मिलेगी। लेकिन अगर पी पॉइंट थोड़ा ऊपर होता तो ये पाथ डिफरेंस थोड़ा और ज़्यादा होता। पी पॉइंट को थोड़ा ऊपर कंसिडर करो तो ऊपर वाली लेंथ और नीचे वाली लेंथ में डिफरेंस थोड़ा और बढ़ता। और मान लो वो हो गया टू लैम्डा, तो टू लैम्डा पे क्या मिलेगा वो भी चेक कर लो। लैम्डा पे तो पता चलेगा कि मिनिमम मिलेगा, यानी सेकेंडरी मिनिमम मिलेगा, आपको मिनिमम इंटेंसिटी मिलेगी। अब टू लैम्डा पे चेक कर रहा हूँ तो मैंने मान लिया कि ये कितना है, टू लैम्डा है, तो ये कितना होगा, ये लैम्डा होगा फिर आधा, है ना। फिर वापस से आप देखो इस ऊपर वाले ट्रायंगल को टू पार्ट्स में डिवाइड कर दो, तो ये वाली डिस्टेंस कितनी हुई, लैम्डा बाई टू, और नीचे वाला ये जो ट्रायंगल था, मतलब ये बड़ा वाला, इसको चार पार्ट में डिवाइड कर दो, मतलब आप ये मान लो बड़े वाले ट्रायंगल को, तो ये वाली जो नीचे वाली जो डिस्टेंस है ये कितनी है, ये थ्री लैम्डा बाई टू।
मैंने क्या किया, ये जो बड़े वाला ट्रायंगल है इसको फोर पार्ट्स में डिवाइड कर लिया। जैसे ये टोटल जो डिस्टेंस है ये ए है तो ये ए बाई फोर होगा, ये भी ए बाई फोर, ये भी ए बाई फोर, ये भी ए बाई फोर, इस तरीके से होगा, ठीक है। तो अगर आप ट्रायंगल्स को कंसिडर करो तो एक तो ये बड़े वाला ट्रायंगल है, फिर एक इससे छोटा ये वाला बनेगा, फिर एक इससे छोटा ये बनेगा और एक सबसे छोटा ये बनेगा। चार ट्रायंगल्स बनेंगे यहाँ पे और चारों सिमिलर होंगे। अगर ये चारों ट्रायंगल्स, ये चारों ट्रायंगल सिमिलर हैं तो क्या होगा, अगर चारों ट्रायंगल सिमिलर हैं तो फिर साइड्स का रेशियो क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। जैसे अगर ये टोटल ए है सपोज करो, तो ये कितना होगा, ए बाई फोर, ठीक है। तो ये क्या होगा, मतलब ये जो टोटल लेंथ है इसका वन फोर्थ होगा, ये वन फोर्थ मतलब टू लेमडा का वन फोर्थ कितना होगा, लेमडा बाई टू। फिर ये टोटल कितना है, ये टोटल ए है, ये डिस्टेंस कितनी है, ए बाई टू मतलब हाफ, तो ये लैम टू लेमडा है तो ये लेमडा होगा। फिर समझ रहे हो बात, ये टोटल लेंथ ए है और ये क्या है, थ्री ए बाई टू, तो थ्री ए बाई टू है तो वही जो रेशियो है वो साइड्स के यहाँ पे होना चाहिए। तो ये है टू लेमडा, तो ये कितना होगा, ये थ्री लेमडा बाई टू होगा। बात समझ में आ रही है क्या? आ, ये थ्री ए बाई फोर होगा, है ना, थ्री ए बाई फोर, तो थ्री ए बाई फोर का रेशियो लोगे ना, three A by four into two lambda, तो ये थ्री लेमडा बाई टू बनेगा। मतलब ये हुआ कि हमने चार पार्ट में इस ट्रायंगल को डिवाइड कर लिया और 25-25 पॉइंट सोर्सेज के ग्रुप बन गए। अब एक चीज़ बताओ कि ये जो ये जो 25 पॉइंट सोर्स होंगे, ध्यान से देखो, ये जो 25 पॉइंट सोर्सेज होंगे और अगले वाले जो 25 पॉइंट सोर्सेज हैं इनको देखो, नीचे वाले एक बार छोड़ दो, तो ये जो फर्स्ट नंबर का पॉइंट सोर्स होगा और यहाँ पे 26 नंबर का पॉइंट सोर्स होगा, इनसे जब सेकेंडरी वेवलेट्स पी पॉइंट के ऊपर पहुंचेंगी, पी पॉइंट थोड़ा ऊपर कंसिडर किया इस बार अपन ने, तो आप क्या देखोगे कि ये जो पाथ डिफरेंस है ये कितना रहेगा, लेमडा बाई टू। मतलब जब हमने यहाँ पे टू लेमडा लिया है और हमने इस ट्रायंगल को चार पार्ट्स में डिवाइड कर लिया, तो पहला जो वन फोर्थ पार्ट है और दूसरा जो वन फोर्थ पार्ट है, इसमें आप क्या देख रहे हो कि पहला पॉइंट सोर्स और 26 नंबर का पॉइंट सोर्स, इनके बीच में पाथ डिफरेंस अभी भी कितना है, लेमडा बाई टू। और lambda by two path difference होता है तो हमेशा कौन सा सुपरपोजिशन होता है, डिस्ट्रक्टिव। कौन सा सुपरपोजिशन होगा, डिस्ट्रक्टिव होगा। इसका मतलब फर्स्ट नंबर का पॉइंट सोर्स 26 नंबर के पॉइंट सोर्स के साथ में कैंसिल। फिर आ जाओ थोड़ा नीचे, यहाँ पे टू नंबर का पॉइंट सोर्स होगा और टू यहाँ पे 26 से नीचे कौन होगा, 27, तो इनके बीच में पाथ डिफरेंस वही लेमडा बाई टू चलेगा। इसी तरीके से करते करते नीचे आओगे तो यहाँ पे 25 होगा, यहाँ पे 50 होगा। 25 वाले के लिए ये लेमडा बाई टू है, 50 वाले के लिए ये लेमडा है, डिफरेंस कितना है वही लेमडा बाई टू का। मतलब ये हुआ कि ये जो 25 का ग्रुप है ये नीचे वाले इस 25 के ग्रुप के साथ में कैंसिल हो रहा है।
ठीक है, मतलब कि जब आपने इस पूरे के पूरे वेव फ्रंट के चार पार्ट किए तो पहला जो वन फोर्थ पार्ट है वो दूसरे वन फोर्थ पार्ट के साथ में कैंसिल होगा। और इसी तरीके से आगे आ जाओ। अब ये वाला जो पोर्शन है इसको देखो, ये 51 से लेके 75 तक एक ग्रुप बनेगा, 76 से लेके 100 तक दूसरा ग्रुप बनेगा। ये वाले डिस्टेंस कितनी है? लैम्डा। ये वाले distance difference again lambda by two. मतलब ये है कि 51 नंबर का पॉइंट सोर्स और 76 नंबर का पॉइंट सोर्स, इनके बीच में पाथ डिफरेंस कितना हुआ? Lambda by two. कौन सा सुपरपोजिशन? डिस्ट्रक्टिव। इसका मतलब ये है कि ये वाला 25 का ग्रुप और ये वाला 25 का ग्रुप भी आपस में कैंसिल होगा। तो स्क्रीन के ऊपर आपको पी पॉइंट के ऊपर कितनी इंटेंसिटी मिलेगी? जीरो। जब आपने यहाँ पे टू लैम्डा का पाथ डिफरेंस लिया तब भी आपको इंटेंसिटी जीरो ही मिल रही है, क्योंकि इस ट्रायंगल में हम चार पार्ट करके इसको समझ सकते हैं कि 25-25 पॉइंट सोर्स के जो ग्रुप होंगे वो आपस में एक दूसरे की इंटेंसिटी को कैंसिल कर रहे होंगे, वो आपस में ही कैंसिल हो रहे हैं। स्क्रीन के ऊपर पी पॉइंट पे कितनी इंटेंसिटी पहुंचेगी? जीरो। इसका मतलब सेकंड कंडीशन क्या आ गई मिनिमा की? Two lambda path difference. आ रहा है समझ में? अगली कंडीशन आप बताओ क्या हो सकता है? अगली कंडीशन क्या होगी कि आपको मिनिमा मिले, मतलब मिनिमम इंटेंसिटी, जीरो इंटेंसिटी मिले। यहाँ पे क्या हो सकता है? ये पाथ डिफरेंस अगर मैं इसको थ्री लैम्डा करूंगा तो इस ट्रायंगल के हम छः पार्ट कर सकते हैं, छः इक्वल पार्ट होंगे और छः इक्वल पार्ट में से पहला जो वन सिक्स्थ पार्ट होगा वो दूसरे वन सिक्स्थ पार्ट को कैंसिल करेगा, क्योंकि उसमें वही लैम्डा बाई टू का पाथ डिफरेंस वापस दिखाई देगा। तो ऐसे दो दो के ग्रुप जब भी बन, बनेंगे ना, जैसे फोर लैम्डा लोगे तो एट ग्रुप बन जाएंगे, अगर आप यहाँ पे टेन लैम्डा लोगे तो दस ग्रुप बन जाएंगे। तो जब तक ये ग्रुप बनते रहेंगे तब तक पॉइंट सोर्सेज की लाइट मतलब आपस में ही कैंसिल होती रहेगी। तो आपको स्क्रीन के पी पॉइंट के ऊपर इंटेंसिटी कितनी मिलेगी? जीरो मिलेगी। तो क्या समझ में आया अपन को कि जब जब lambda, two lambda, three lambda या सिंपली हम इसको बोलते हैं एन लैम्डा का पाथ डिफरेंस, जब जब एन लैम्डा का पाथ डिफरेंस होगा लाइट वेव्स के बीच में तो हमेशा कौन सा सुपरपोजिशन होता है? डिस्ट्रक्टिव। आया कि नहीं आया? जब जब लाइट वेव्स के बीच में, अच्छा कौन सा पाथ डिफरेंस हम देख रहे हैं? पहले पॉइंट सोर्स और लास्ट वाले पॉइंट सोर्स के बीच में, इनका चेक कर रहे हैं अपन, बीच में तो अपने आप ही फिर उसके अकॉर्डिंग डिवाइड हो रहा है। तो जब जब ये पाथ डिफरेंस बी एम जिसको हमने कैलकुलेट कर रखा है ए साइन थीटा, ये ए साइन थीटा जब तक एन लैम्डा के बराबर होगा, जब जब ये एन लैम्डा के बराबर होगा हमेशा आपको क्या मिलेगा? मिनिमा मिलेगा। जैसे अगर ए साइन थीटा लैम्डा के बराबर है तो फर्स्ट मिनिमा मिलेगा, उसकी कंडीशन आ जाएगी। और अगर ए साइन थीटा टू लैम्डा के बराबर है तो सेकंड मिनिमा की कंडीशन, और ए साइन थीटा अगर बराबर है थ्री लैम्डा के, तो थर्ड मिनिमा की कंडीशन आ जाएगी। तो इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हो इसको। अब कहीं पे मैक्सिमा भी मिलेगा या नहीं मिलेगा वो भी चेक कर लेते हैं। तो हमने लैम्डा पे चेक किया, टू लैम्डा पे चेक किया, थ्री लैम्डा पे चेक किया, और हमको ये चीज़ पता है कि जो फ्रिंजेज होती हैं, ब्राइटनेस होती है, वो हमेशा अल्टरनेट आपको दिखाई देती है स्क्रीन के ऊपर। इंटरफेरेंस में भी पढ़ा था ये अपन ने। इसका मतलब लैम्डा और टू लैम्डा के बीच में कोई ऐसी कंडीशन होनी चाहिए जहाँ पे आपको मैक्सिमा मिले, यानी कि सेकेंडरी मैक्सिमा आपको वहाँ पे दिखाई दे, इंटेंसिटी आपको वहाँ पे मिले कुछ। लैम्डा पे मिनिमम इंटेंसिटी मतलब डार्कनेस, टू लैम्डा पे भी डार्कनेस, तो बीच में क्या होगा, ब्राइटनेस होनी चाहिए ना, अल्टरनेट होती है फ्रिंजेस। तो थ्री लैम्डा बाई टू पे चेक करके देखते हैं, लैम्डा और टू लैम्डा के बीच में क्या होगा, थ्री लैम्डा बाई टू। तो अब मैं थ्री लैम्डा बाई टू पे चेक करके आपको बताता हूँ। मैंने वापस डायग्राम बनाया, ये देखो, ये देखो, ये एम पॉइंट बी, ये ए। इस बार ये जो पाथ डिफरेंस है ये कितना ले रहे हैं हम लोग, थ्री लैम्डा बाई टू। ये टोटल डिस्टेंस कितनी है, ए। इस बार ये जो ट्रायंगल बन रहा है यहाँ पे, इस ट्रायंगल को मैं थ्री पार्ट्स में डिवाइड करके समझूंगा, ठीक है। जब तक lambda two lambda three lambda ये ये वाला आपने पाथ डिफरेंस लिया था, तब हम दो पार्ट कर रहे थे, चार पार्ट कर रहे थे, है ना, इवन नंबर में पार्ट्स कर रहे थे, ताकि हमको वो ये चीज़ समझ में आए कि कितने पार्ट आपस में कैंसिल हो रहे हैं। इस बार हम कितने पार्ट करेंगे, थ्री पार्ट्स करेंगे, ठीक है। तो ये थ्री पार्ट्स अपन ने इसके कर लिए ट्रायंगल के, इस तरीके से। ये यहाँ पे थ्री लैम्डा बाई टू है, अगर आप थ्री पार्ट्स कर रहे हो इक्वल, ये ए बाई थ्री होगा, ये टू ए बाई थ्री होगा, और ये क्या होगा, ए। तो ये अगर थ्री लैम्डा बाई टू है तो ये कितना होगा, लैम्डा बाई टू, ये होगा लैम्डा और ये होगा थ्री लैम्डा बाई टू। वही रेशियो होना चाहिए वन टू थ्री का, जैसे ये ए बाई थ्री, फिर ये टू ए बाई थ्री और ये ए, तो वन टू थ्री का रेशियो है। तो उसी तरीके से अगर ये थ्री लैम्डा बाई टू है तो ये लैम्डा बाई टू होगा, ये लैम्डा होगा और ये थ्री लैम्डा बाई टू। आई बात समझ में? तीन पार्ट क्यों किए अपन ने? अब देखो, मान लो यहाँ पे फर्स्ट नंबर का पॉइंट सोर्स है और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव, फिर ट्वेंटी सिक्स, फिर यहाँ पे सॉरी यहाँ पे थर्टी थ्री होगा, थर्टी थ्री, यहाँ पे थर्टी फोर, यहाँ पे सिक्सटी सिक्स और ये सिक्सटी सेवन और ये हंड्रेड। बात समझ में आई क्या? अब एक चीज़ बताओ, फर्स्ट पॉइंट सोर्स और थर्टी फोर नंबर का जो पॉइंट सोर्स है, इससे जाने वाली सेकेंडरी वेवलेट्स के बीच में पाथ डिफरेंस कितना है, lambda by two. Lambda by two का पाथ डिफरेंस है तो कौन सा सुपरपोजिशन, डिस्ट्रक्टिव। तो ये जो ऊपर वाला वन थर्ड पार्ट है और जो नीचे वाला वन थर्ड पार्ट है, इसमें एक एक पॉइंट सोर्स का इस तरीके से पेयर बनेगा और ये आपस में पूरे के पूरे कैंसिल, मतलब ये और ये दोनों आपस में कैंसिल। कितना पार्ट बचा, टोटल ए था, A by three, A by three cancel, कितना बचा ए बाई थ्री। जो इंसिडेंट वेव फ्रंट है उसका ए बाई थ्री और ए बाई थ्री पार्ट जो भी था उससे जो लाइट वेव जा रही हो तो आपस में कैंसिल होगी, कितना पार्ट बच रहा है, ए बाई थ्री बच रहा है, ठीक है। तो इस पॉइंट के ऊपर जो आपको इंटेंसिटी मिलेगी लाइट की, वो जो सेंटर पे पूरा का पूरा पार्ट पहुंच रहा था, सेंटर पे हमने क्या देखा था कि वेव फ्रंट का पूरा का पूरा पार्ट यहाँ पे पहुंच जाता है, ये दो दो के पेयर बनते हैं और वो कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन करते हैं, इसलिए स्क्रीन के सेंटर के ऊपर आपको इंटेंसिटी मिलती है मान लो आई नोट। तो उसकी कंपैरिजन में आपको पी पॉइंट के ऊपर कितनी इंटेंसिटी मिलेगी अगर ये पाथ डिफरेंस थ्री लैम्डा बाई टू हो। तो अब आपको, आपको क्या दिखाई दे रहा है कि सेंटर में तो पूरा का पूरा जो ए वे, ए साइज का वेव फ्रंट है, इससे जितने भी पॉइंट सोर्स हैं सबकी लाइट पहुंच रही थी, तो इंटेंसिटी आपको मिल रही थी I naught equals to A square, intensity amplitude के स्क्वायर के बराबर होती है, तो I equals to A square लिख दिया हमने। लेकिन जब हमने पी पॉइंट पे चेक किया, जब पाथ डिफरेंस थ्री लैम्डा बाई टू है तो पी पॉइंट पे तो वन थर्ड पार्ट ही पहुंचा, अगर वन थर्ड पार्ट ही पहुंचेगा तो उसकी इंटेंसिटी कितनी होगी, आई वन बोल देता हूँ, उसकी इंटेंसिटी होगी ए बाई थ्री का स्क्वायर, यानी कि ए स्क्वायर बाई नाइन। क्या होगी, ए स्क्वायर बाई नाइन। मतलब कि सेंटर पे जो ब्राइटनेस आपको मिल रही है उसकी कंपैरिजन में इंटेंसिटी कितनी है, I naught by nine, one ninth हो गई ना एक तरह से। बात समझ में आई क्या, वन नाइन्थ आपको पोर्शन लाइट की इंटेंसिटी का मिलेगा। सेकंड जो कंडीशन है, मतलब फर्स्ट आपको मैक्सिमा की कंडीशन मिल गई। फर्स्ट मैक्सिमा मतलब कब मिलेगा, मैक्सिमा के लिए लिख देते हैं इधर मैक्सिमा, कौन सा मैक्सिमा ये सेकेंडरी मैक्सिमा के लिए अपन कंडीशन लिख रहे हैं, ये होगा थ्री लैम्डा बाई टू। अगली कंडीशन आप इजीली बता सकते हो, बताओ फाइव लैम्डा बाई टू। अगर ये पाथ डिफरेंस फाइव लैम्डा बाई टू होगा सपोज करो, तो इस ट्रायंगल को कितने पार्ट्स में डिवाइड करोगे, फाइव में डिवाइड करके समझोगे, पांच पार्ट कर लो इसके, पांच में से चार पार्ट आपस में कैंसिल होंगे, जैसे अभी हो रहे थे ना ये दोनों, वैसे लैम्डा बाई टू का पाथ डिफरेंस आएगा चार के साथ में, सिर्फ वन फिफ्थ पोर्शन बचेगा। वन फिफ्थ पोर्शन बचेगा तो आपको इंटेंसिटी कितनी मिलेगी, मतलब आपको जैसे ऊपर थोड़ा सा ऊपर पॉइंट होगा ये इंटेंसिटी मिलेगी ए बाई फाइव का स्क्वायर, यानी ए स्क्वायर बाई ट्वेंटी फाइव, यानी आई नॉट बाई ट्वेंटी फाइव। आई की नहीं आई बात समझ, क्लियर है। तो मैक्सिमा की दूसरी कंडीशन मैंने लिख दी कि ये होना चाहिए फाइव लैम्डा बाई टू। अगली कंडीशन आप इजीली बता सकते हो seven lambda by two. Triangle के कितने पार्ट करोगे, सेवन करके समझोगे, ये आपके समझने के लिए, आपको करके बताना नहीं है एग्जाम में, ये ये आपको ऐसे कर करके नहीं बताना है एग्जाम में, ये तो मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ ताकि इस चीज़ समझ में आ जाए कि ये पाथ डिफरेंस ऐसे क्यों है और कब आपको ब्राइटनेस मिल रही है, कब आपको डार्कनेस मिल रही है। सीधा लिखना है उसमें तो एग्जाम में तो कि जब तक एन लैम्डा का पाथ डिफरेंस होगा तो मिनिमम मिलेगा। और इसके लिए भी एक फॉर्मूला बना लेते हैं इसी तरीके से, जैसे ये सेवन लैम्डा बाई टू है एंड सो ऑन, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला बनेगा two N plus one lambda by two. N की वैल्यू हम दोनों में ही कहाँ से स्टार्ट करेंगे, वन टू थ्री ऐसे स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो एन लैम्डा का पाथ डिफरेंस होगा तब तो मिलेगा मिनिमा, सेकेंडरी मिनिमा मतलब। अगर लैम्डा पाथ डिफरेंस है तो फर्स्ट सेकेंडरी मिनिमा मिलेगा, अगर टू लैम्डा पाथ डिफरेंस है तो सेकंड सेकेंडरी मिनिमा मिलेगा, थ्री लैम्डा पाथ डिफरेंस है तो थर्ड सेकेंडरी मिनिमा मिलेगा। मिनिमा की कंडीशन क्या है, एन लैम्डा। और जब जब path difference three lambda by two, five lambda by two, seven lambda by two होगा तो आपको मैक्सिमा मिलेगा। कौन सा, सेकेंडरी मैक्सिमा। जैसे थ्री लैम्डा बाई टू अगर पाथ डिफरेंस है तो हम बोलेंगे कि जो मैक्सिमा मिल रहा है वो मिल रहा है फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा, ये पूरा नाम होगा उसका। और सेकंड सेकेंडरी मैक्सिमा की कंडीशन क्या होगी, five lambda by two path difference होना चाहिए। थर्ड सेकेंडरी मैक्सिमा की कंडीशन क्या होगी, seven lambda by two path difference होना चाहिए। तो इस तरीके से अपन कंडीशंस डिफाइन करेंगे। तो शॉर्ट में फॉर्मूला क्या बन गया कि अगर पाथ डिफरेंस डेल्टा से रिप्रेजेंट कर देते हैं इसको, अगर ये एन लैम्डा है तो मिलेगा मिनिमा, अगर पाथ डिफरेंस बराबर है two n plus one lambda by two तो मिलेगा मैक्सिमा। आया कि नहीं आया? अरे कुछ तो बोलो। ठीक है, इंटेंसिटी आपको पता चली गई होगी कि जो फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा उसकी intensity I naught by nine है, सेकंड सेकेंडरी मैक्सिमा है उसकी इंटेंसिटी कितनी है, I naught by twenty five. Third secondary maxima होगा उसकी इंटेंसिटी बताओ, I naught by forty nine. मतलब समझ में आ गई बात, ठीक है। तो एक इंटेंसिटी डायग्राम बना के देखते हैं इसका कि किस तरीके से इंटेंसिटी चेंज हो रही है। अगर जीरो पाथ डिफरेंस है लाइट वेव्स के बीच में, जैसा कि स्क्रीन के सेंटर पे होता है, तो आपको मैक्सिमा मिलता है और उसकी इंटेंसिटी होती है आई नॉट. सेंटर पे इंटेंसिटी कितनी, आई नॉट. तो मैं इंटेंसिटी को वाई एक्सिस के ऊपर प्लॉट कर रहा हूँ। ये जीरो पाथ डिफरेंस है तो मैक्सिमम इंटेंसिटी आई नॉट मिलेगी। फिर अगर पाथ डिफरेंस लैम्डा है तो क्या मिलता है, मिनिमा, मिनिमम इंटेंसिटी। तो स्क्रीन के सेंटर के दोनों ओर आपको लैम्डा पाथ डिफरेंस पे क्या मिलेगा, मिनिमा। तो इसको इंटेंसिटी को कम करके ऐसे जीरो कर देना है, ठीक है। फिर हमको पता है टू लैम्डा पे भी मिनिमा मिलता है, लेकिन बीच में क्या होता है, एक मैक्सिमा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने मान लिया कि ये है टू लैम्डा, ठीक है। तो बीच में एकदम क्या होगा, मैक्सिमा होगा, और उसकी इंटेंसिटी कितनी होगी, आई नॉट बाई नाइन, ऐसा लिख देंगे दोनों साइड में। ये बराबर हाइट का बनाना है, ये जो हाइट है ना दोनों साइड में क्या होनी चाहिए, बराबर, जो होगा आई नॉट बाई नाइन। और उसके बाद में क्या होगा, थ्री लैम्डा पे मिनिमा, लेकिन बीच में क्या होगा, एक मैक्सिमा है। ये मान लो थ्री लैम्डा, इधर भी थ्री लैम्डा, तो यहाँ पे मिनिमा, लेकिन बीच में क्या होगा, एक मैक्सिमा होगा, लेकिन उसकी इंटेंसिटी और कम हो जाएगी, आई नॉट बाई ट्वेंटी फाइव। इधर भी क्या होगा, आई नॉट बाई ट्वेंटी फाइव, और अगली बार ये और कम दिखा दोगे, उसको लिखोगे आई नॉट बाई फोर्टी नाइन, इस तरीके से कम होता जाएगा। तो ये कौन सा डायग्राम है, इसको हम बोलते हैं intensity diagram for diffraction pattern. Interference में आपको याद है जो इंटेंसिटी डायग्राम बनाया था उसमें जितनी भी ब्राइट फ्रिंजेस थी सबकी इंटेंसिटी हमने इक्वल इक्वल दिखाई थी, लेकिन यहाँ पे इंटेंसिटी तेज़ी से क्या होती जा रही है, कम होती जा रही है। इंटेंसिटी क्या हो रही है, देखो तेज़ी से कम होती जा रही है ना ऐसे, इसका मतलब इंटेंसिटी कंटिन्यूसली कम होती है डिफ्रैक्शन के अंदर। सेंटर पे सबसे ज़्यादा इंटेंसिटी होगी, जो आपको ब्राइट स्पॉट दिखाई देगा ना डिफ्रैक्शन के अंदर, उसमें सेंटर सबसे ज़्यादा चमक रहा होगा और बाकी तेज़ी से फिर इंटेंसिटी कम होते होते कितनी हो जाएगी, जीरो। ठीक है, तो ये इसमें इंटेंसिटी डायग्राम बन गया। अब कंडीशंस लिख देते हैं मैक्सिमम मिनिमा के लिए। तो हमने क्या सीखा कि अगर ये पाथ डिफरेंस जो हमने कैलकुलेट किया था, अगर ये पाथ डिफरेंस, मैं मिनिमा की कंडीशन बता रहा हूँ, अगर ये ए साइन थीटा बराबर होगा एन लैम्डा के तो क्या मिलेगा, मिनिमा। अगर ये path difference A sine theta बराबर हो गया two n plus one lambda by two के तो क्या मिलेगा, मैक्सिमा। ये बातें समझ में आई क्या? देखो Notes में सीधा क्या लिखा है कि ए साइन थीटा जब एन लैम्डा के बराबर होगा तो मिनिमा मिलेगा, और जब ये A sine theta two n plus one lambda by two के बराबर होगा तो मैक्सिमा मिलेगा। तो रीजन समझ में आया क्या उसका? ये वो चीज़ मैंने आपको समझाई है डिटेल में, तो वो याद करना है कि एन लैम्डा पे आपको इंटरफेरेंस से थोड़ा उल्टा लगेगा ये, क्योंकि इंटरफेरेंस में एन लैम्डा पे आपको ब्राइट फ्रिंज मिल रही थी, लेकिन उसमें दो ही पॉइंट सोर्स थे, यहाँ पे दो नहीं है, इसमें कितने हैं, इनफाइनाइट पॉइंट सोर्सेज हैं। तो हमने फर्स्ट और लास्ट को ही कंसिडर किया है जिनके बीच का पाथ डिफरेंस लैम्डा है, लेकिन बीच में और भी तो पॉइंट सोर्स हैं, तो बीच में जो और पॉइंट सोर्स हैं उनके बीच में path difference lambda by two बन रहा है, अगर लैम्डा पाथ डिफरेंस मैं यहाँ पे लेता हूँ तो, इसलिए वो कैंसिल होते हैं। इसलिए हमको उससे कंफ्यूज नहीं होना है कि ये एन लैम्डा पे तो मैक्सिमा मिलना चाहिए था या ब्राइट फ्रिंज मिलनी चाहिए थी, वो इंटरफेरेंस में मिलेगा। डिफ्रैक्शन में इनफाइनाइट पॉइंट सोर्स हैं और उनके सुपरपोजिशन को आप स्टडी कर रहे हो, इसलिए इसमें कंडीशन थोड़ी अलग आएगी, उल्टा सा लगेगा। इसमें मैक्सिमा मिलेगा आपको two n plus one lambda by two पे और मिनिमा मिलेगा एन लैम्डा के ऊपर, क्योंकि यहाँ पे पॉइंट सोर्स दो नहीं है, दो होते तो फिर वही कंडीशन लगती जो इंटरफेरेंस में अपन ने पढ़ा था। आप ये बोल सकते हो कि डिफ्रैक्शन के अंदर इनफाइनाइट पॉइंट सोर्सेज से एमिट होने वाली लाइट वेव्स का इंटरफेरेंस होता है। डिफ्रैक्शन में क्या होता है, इंटरफेरेंस ही होता है, लेकिन इस पर पॉइंट सोर्स कितने होंगे, दो नहीं होंगे, दो से ज़्यादा होंगे, इनफाइनाइट होंगे, इसलिए इसको इस तरीके से याद कर रहे हैं। ठीक है, अगर आपको पूछे कि सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ कितनी होगी, अब ये सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ से क्या मतलब है वो थोड़ा समझो इसको, किसको बोलते हैं सेंट्रल मैक्सिमा। तो ये जो स्क्रीन है यहाँ पे आपको जो सेंटर वो सबसे ज़्यादा चमकता हुआ दिखेगा, कुछ इस टाइप का दिखेगा। देखो ये है स्क्रीन का सेंटर, ये एकदम ब्राइट होगा ऐसे, स्क्रीन का सेंटर क्या होगा, एकदम ब्राइट। उसके बाद में आएगी डार्कनेस, है ना, मिनिमा आएगा, तो मिनिमा आएगा तो यहाँ पे मैं गैप छोड़ देता हूँ ऐसे, फिर वापस आ जाएगा मैक्सिमा, ये आ गया मैक्सिमा, लेकिन इस बार इसकी इंटेंसिटी उतनी नहीं है, थोड़ा सा डल होगा ये, समझ रहे हो। देखो उतना ब्राइट नहीं होगा, सेंटर सबसे ज़्यादा चमक रहा होगा ऐसे ब्राइट, फिर ये डल होगा थोड़ा, फिर आएगा वापस मिनिमा, तो ये गैप आ गया, यहाँ पे डार्कनेस मिलेगी इतने इतने रीजन में आपको। अब ये बिना लेंस के देखते हो तब तो ये चीज़ आपको दिखाई नहीं देती, जो आप देखते हो ना ब्राइट स्पॉट देखते हो उसमें ये फ्रिंजेस बनती हैं ऐसे, लेकिन वो हमको इसलिए नहीं दिखता क्योंकि हम लेंस यूज़ करके उसको फोकस नहीं करते। फोकस करोगे ना एकदम क्लियरिटी से आपको ये रिंग्स ऐसे दिखाई देती हैं उसमें, ठीक है। फिर ये आ जाएगा अगला मैक्सिमा, ये और डल होगा थोड़ा सा, है ना, इसकी इंटेंसिटी और थोड़ा सा कम रहेगी। मतलब सबसे ज़्यादा इंटेंसिटी किसकी होती है, सेंटर पे, और बाद में इंटेंसिटी तेज़ी से कम होती जाएगी। ये पैटर्न बनता है। तो width of the central maxima का मतलब है कि सेंटर से जहाँ पे आपको फर्स्ट टाइम मिनिमा मिला ऊपर और नीचे फर्स्ट टाइम मिनिमा यहाँ पे मिला, तो इनके बीच का जो डिस्टेंस है, मतलब लगभग इस सेंट्रल मैक्सिमा का जो डायमीटर होगा ना, उसी को हम बोलते हैं width of the width of central maxima, width of the central maxima. Central maxima की विड्थ अगर फाइंड करनी है, यानी कि सेंटर पे जो ब्राइट स्पॉट आपको सबसे ज़्यादा चमकता हुआ दिखाई देगा, अगर उसका डायमीटर फाइंड करना है तो उसका एक आसान तरीका है। हमने बोला कि यहाँ पे आपको फर्स्ट मिनिमा मिल रहा है, क्या मिल रहा है यहाँ पे, फर्स्ट मिनिमा, ये स्क्रीन का सेंटर हो गया यहाँ पे, तो सेंटर से फर्स्ट मिनिमा की डिस्टेंस फाइंड कर लो, फिर उसका डबल कर दो, क्योंकि ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस बराबर होगी, तो ये डिस्टेंस फाइंड कर लो, फिर उसका डबल करोगे तो ये डायमीटर आ जाएगा इसका लगभग, है ना। तो इसी को हम, यानी सेंटर से जो फर्स्ट मिनिमा आपको मिलेगा उसके डिस्टेंस का जो डबल होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, width of the central maximum. तो आपको फर्स्ट मिनिमा की पोजीशन फाइंड करनी है कि कहाँ पे बन रहा है। मान लो यहाँ पे फर्स्ट मिनिमा मिल रहा है, तो मैं इस डिस्टेंस को बोल देता हूँ एक्स वन। एक्स वन का मतलब है स्क्रीन के सेंटर से फर्स्ट मिनिमा की डिस्टेंस कितनी होगी। तो मिनिमा वाला फॉर्मूला कौन सा है, ये रहा मिनिमा का फॉर्मूला, ए साइन थीटा बराबर एन लैम्डा। एन की वैल्यू कितनी पुट करूँ, वन, क्योंकि फर्स्ट मिनिमा की पोजीशन फाइंड करनी है, तो मैं लिखूंगा ए साइन थीटा बराबर लेमडा। ये बात समझ में आई क्या? अब यहाँ पे आपको डिस्टेंस बतानी है, ये एक्स वन बताना है, तो यहाँ पे थीटा को, साइन थीटा को अपन कन्वर्ट करेंगे डिस्टेंस के टर्म्स में। कैसे कन्वर्ट करेंगे? यहाँ पे हमको पता है कि जो एंगल वगैरह बनेंगे वो छोटे ही बनेंगे, क्योंकि स्लिट बहुत छोटी होती है, स्क्रीन दूर होता है, तो जो एंगल यहाँ पे बनते हैं ये छोटे बनते हैं। और स्मॉल एंगल्स के लिए हम साइन थीटा को क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा भी लिख सकते हैं। तो हमने साइन थीटा को रिप्लेस कर दिया टेन थीटा से। For small angles sine theta, tan theta और थीटा ये तीनों बराबर होते हैं। तो ऐसा अपन ने करके ये जो साइन थीटा इसको रिप्लेस किया टेन थीटा से। अब टेन थीटा की वैल्यू डायग्राम से पुट करेंगे। देखो यहाँ पे थोड़ी ज्योमेट्री काम में लेंगे। ये वाला एंगल कितना है 90, तो ये 90 है और मैंने बोला कि ये एंगल भी 90 होगा इस छोटे वाले ट्रायंगल में, क्योंकि ये 90 है और ये लाइन और ये लाइन ऑलमोस्ट पैरेलल होती है, तो ये 90 है तो ये भी 90 होगा। अब आप खुद सोच के बताओ, ये थीटा है, ये छोटे वाले ट्रायंगल को देखना है, ये 90 है, तो ये जो छोटा ट्रायंगल बने, छोटा एंगल बनेगा ये 90 माइनस थीटा बनेगा ना इधर। अगर ये 90 माइनस थीटा है तो आप क्या देख रहे हो कि ये वर्टिकल लाइन और ये हॉरिजॉन्टल लाइन ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, और आपने इस वाले एंगल को बोला है 90 माइनस थीटा, तो ये कितना होगा, ये थीटा होना चाहिए ना। वापस देख लो, ये जो छोटा वाला ट्रायंगल है इसमें ये एंगल 90 है, ये थीटा है, तो ये वाला एंगल कितना होगा 90 माइनस थीटा। फिर ये लाइन और ये लाइन परपेंडिकुलर है तो टोटल एंगल 90 होगा, तो ये 90 माइनस थीटा, तो ये थीटा। आई बात समझ में? अगर ये थीटा है तो अब इस ट्रायंगल को देखो ध्यान से, गौर से देखो इस ट्रायंगल को, इस वाले ट्रायंगल को ध्यान से देखना है, दिखाई दिया क्या? ठीक है, तो इस वाले ट्रायंगल को ध्यान से देखो, इसमें ये वाला जो ट्रायंगल बन रहा है यहाँ पे, इस ट्रायंगल के अंदर बताओ एंगल के सामने ये क्या हो गया परपेंडिकुलर, ये क्या हो गया बेस। स्क्रीन को मान लो स्लिट से डी डिस्टेंस पे, सपोज करिए डी डिस्टेंस पे है, तो बताओ कि इस राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर टेन थीटा क्या होगा, X one upon capital D, perpendicular upon base, है ना। तो मैं क्या लिखूं यहाँ पे, A X one upon capital D लिख दूं क्या इसको? टेन थीटा को मैंने क्या लिख दिया, X one upon capital D. तो बताओ एक्स वन कितना आ गया, D lambda upon small A. और हमने बोला कि सेंट्रल मैक्सिमा की जो विड्थ है वो किसके बराबर है, width of the central maxima किसके बराबर है, टू एक्स वन के बराबर है। सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ किसके बराबर है, टू एक्स वन के बराबर है। तो एक्स वन तो हमने कैलकुलेट कर ही लिया, तो आंसर क्या होगा, two D lambda upon small A. ये लो आंसर, ये है width of the central maxima. कर सकते हो ना ऐसे कैलकुलेट, अरे बताओ, ठीक है, सिंपल ही तो एकदम। तो इस तरीके से हम इसको कैलकुलेट कर लेंगे। कई बार एंगुलर पोजीशन पूछ लेंगे, मैक्सिमा और मिनिमा की एंगुलर पोजीशन बताओ, तो आपको ये एंगल बताने हैं कि जैसे मान लो एन नंबर का जो मिनिमा है उसका एंगल कितना होगा, तो थीटा इक्वल्स टू, अब देखो साइन थीटा या अगर एंगल छोटे मान रहे हो तो साइन थीटा को आप सिर्फ थीटा भी लिख सकते हो।
अगर एंगल को आप स्मॉल मान के चल रहे हो तो साइन थीटा को हम सिर्फ थीटा भी लिख सकते हैं। तो उस कंडीशन में ये जो फॉर्मूला है इसको लिखा जा सकता है A into theta equals to N lambda. तो थीटा क्या आया, एन लैम्डा अपॉन ए। ये किसके लिए कंडीशन है, ये एन नंबर के मिनिमा के लिए कंडीशन है। तो छोटा एन लगा देता हूँ थीटा के आगे ताकि समझ में आ जाए कि ये एन नंबर के मिनिमा के लिए एंगल आ गया अपने पास। और अगर ये वाला फॉर्मूला है इसमें आप साइन थीटा को थीटा लिख दोगे तो थीटा क्या आएगा, two N plus one lambda by two A, ये ए इधर चला जाएगा। तो वो किसकी कंडीशन आएगी, वो मैक्सिमा की कंडीशन आएगी, मैक्सिमा का, मैक्सिमा की एंगुलर पोजीशन आ जाएगी। तो एंगुलर पोजीशन फाइंड करनी है तो एंगल बताना होगा, ठीक है। तो इस पर अगर न्यूमेरिकल आते हैं और अगर न्यूमेरिकल में ये बोला जाता है कि एंगल्स आर वेरी स्मॉल, तो आप साइन थीटा को थीटा से रिप्लेस कर सकते हो। अगर थीटा आपको बड़ा दे रखा है, टेन डिग्री से बड़ा एंगल अगर है थीटा, तो उस कंडीशन में आपको फिर एंगल को छोटा नहीं मानना है, फिर साइन थीटा को साइन थीटा ही रख के हम कैलकुलेशन करेंगे, जो भी कैलकुलेशन करनी है। फिर थीटा अगर फाइंड करना है तो ये इधर बनेगा एन लैम्डा अपॉन ए, और फिर थीटा क्या आएगा, sine inverse N lambda upon A. ये फिर इस तरीके से कैलकुलेट होगा अगर एंगल छोटे नहीं है तो। एंगल छोटे हैं तब तो आप साइन थीटा को थीटा लिख सकते हो, लेकिन अगर बड़ा एंगल है तब साइन थीटा को थीटा से रिप्लेस नहीं कर सकते, तो फिर साइन इनवर्स बन जाएगा उधर जाके वो, तो उस तरीके से सॉल्व होगा। फिर बातें समझ में आई क्या? तो इंटरफेरेंस और डिफ्रैक्शन के अंदर क्या डिफरेंस आपको नजर आया बताओ? इंटरफेरेंस और डिफ्रैक्शन के अंदर क्या डिफरेंसेस आपको नजर आए? इंटरफेरेंस के अंदर क्या था, दो लाइट वेव्स का सुपरपोजिशन था और उससे स्क्रीन के ऊपर आपको कहीं पे ब्राइटनेस और कहीं पे डार्कनेस दिखाई दे रही थी, और जो ब्राइटनेस और डार्कनेस थी वो अल्टरनेट थी और इक्वल इक्वल विड्थ की थी। जबकि इसमें क्या है, इसमें जो डिफ्रैक्शन है उसके अंदर इनफाइनाइट लाइट वेव्स जो कि एक ही वेव फ्रंट का पार्ट होती हैं, उनसे एक ही वेव फ्रंट से इनफाइनाइट पॉइंट सोर्सेज से जो लाइट वेव्स एमिट होती है उनके सुपरपोजिशन को हम लोग स्टडी कर रहे हैं, और इससे जो फ्रिंजेस बनती हैं, जो मैक्सिमा मिनिमा बनेंगे, उनकी विड्थ अनइक्वल होगी। अनइक्वल इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि सेंटर पे जो आपको ब्राइटनेस दिखेगी वो ज़्यादा दूर तक दिखेगी, बाकी की जो फ्रिंजेस है उनकी विड्थ क्या है, कम कम है। तो हम क्या बोलेंगे कि सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ सबसे ज़्यादा होती है और बाकी फ्रिंजेस कम विड्थ की होती है इसकी कंपैरिजन में। जबकि इंटरफेरेंस में सेंटर पे भी जो ब्राइट फ्रिंज बनती है और बाकी की जो ब्राइट फ्रिंज होती है सबकी विड्थ क्या होती है, इक्वल होती है। इसमें ऐसा नहीं है, ठीक है। इंटरफेरेंस में दो कोहेरेंट सोर्स हमें चाहिए होते हैं, इसमें एक ही वेव फ्रंट के ऊपर जितने भी पॉइंट सोर्स है सब कोहेरेंट सोर्स होंगे, तो इसमें इनफाइनाइट पॉइंट सोर्स होंगे, इनफाइनाइट कोहेरेंट सोर्सेज होंगे। ये एक डिफरेंस बता सकते हो, ठीक है।
और क्या डिफरेंस बता सकते हो? विड्थ का हो गया, इंटेंसिटी का हो गया। एक इंटेंसिटी का बता सकते हो कि इंटरफेरेंस के अंदर जितनी भी फ्रिंजेस बनती हैं, ब्राइट फ्रिंजेस, उन सब की इंटेंसिटी बराबर होती है, जबकि डिफ्रैक्शन के अंदर सेंट्रल मैक्सिमा की इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा और बाकी जो सेकेंडरी मैक्सिमा होते हैं उनकी इंटेंसिटी तेज़ी से कम होती जाती है, मतलब इंटेंसिटी अलग-अलग होती है। आई बात समझ में? ठीक है, तो इस तरीके का ये टॉपिक था। डिफ्रैक्शन के अंदर हम ये स्टडी करते हैं कि किस तरीके से लाइट किसी ऑब्स्टेकल के किनारों से टकराती है और बैंड होती है। अच्छा, ये कैसे पता चला कि बैंड हुई लाइट? तो आप देखो सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ कितनी आ रही है, two D lambda upon small A. जब आप ये विड्थ कैलकुलेट करोगे ना, ये, ये साइज कैलकुलेट करोगे वैल्यूज पुट करके, डी की वैल्यू, लैम्डा की वैल्यू और ये सारी वैल्यूज पुट करके, तो आप क्या देखोगे कि ये जो विड्थ आएगी ये इस स्लिट की विड्थ से ज़्यादा आएगी। सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ क्या आएगी, इस डिस्टेंस से ज़्यादा आएगी। मतलब ये जैसे सपोज करो, अ, फाइव मिलीमीटर है तो ये आ गया टेन मिलीमीटर, ऐसा कुछ बड़ा आएगा, मतलब इससे ज़्या-, ज़्यादा वैल्यू आएगी ये वाली डिस्टेंस, सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ ज़्यादा होगी। इससे ये पता चलेगा कि लाइट किनारों से टकराई होगी, टकरा के ऐसे फैल गई तो आपको बड़ा ब्राइट स्पॉट वहाँ पे दिखाई दिया। तो ये इस चीज़ का प्रूफ होता है एक तरह से। जब हम, जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये वैल्यू ए की वैल्यू से बड़ी आती है, ये जो स्लिट की साइज है ना ए, इससे बड़ी वैल्यू आएगी। तो ये इस चीज़ का प्रूफ हो गया।